नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल स्टॉक मार्केट एनालिसिस पे स्वागत करता हूँ। और आप सभी के लिए मैं लेके आया हूँ कल के लिए कुछ ऐसे स्टॉक जहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम आपको दोबारा देखने को मिल सकता है। अप साइड हो या डाउन साइड हो, हमें एक मोमेंटम चाहिए, हमें एक बाय और सेल पे एक ट्रेड चाहिए और ख़ास करके आपको एक अच्छा प्रॉफिट मार्केट से मिले, यही मैं आप सभी को बताऊंगा। और हम देखेंगे कौन से स्टॉक पे आपको एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है कल और कौन से ट्रेड, कौन सा ट्रेड हम लेके एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं मार्केट पे। बहुत सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। अगर अभी तक कोई मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। जो भी आपको स्टॉक का वीडियो दूंगा, हर एक स्टॉक के लेवल्स आपको अचीव होते देखने को मिलेंगे मार्केट पे और एक अच्छा ट्रेड, एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिले, इसलिए मैं आप सभी के लिए एक अच्छा ट्रेड आपके लिए लाता हूँ। तो जो भी स्टॉक मैं आपको सिलेक्शन करके बताऊंगा, जो भी स्टॉक का लेवल आपको बताऊंगा, अगर आप उन्हीं लेवल के ऊपर आप काम करते हो तो मार्केट पे आपको एक पैसा कमाने का मौका ज़रूर मिलेगा। वीडियो को स्किप मत कीजिए, शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। जितना लंबा पंद्रह सोलह मिनट का जो भी वीडियो होगा तो कोशिश कीजिए पूरा देखने के लिए, क्योंकि जो भी स्टॉक मैं देता हूँ हर एक स्टॉक का लेवल मैं यहाँ पे एनालिसिस करके बताता हूँ। अगर आप वीडियो को स्किप करते हो तो आपको वो एक छोटा सा अगर इन्फॉर्मेशन भी छूट जाएगा तो हो सकता है आपको मार्केट पे एक भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। वीडियो को स्किप मत कीजिए, शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। जो भी सपोर्ट रेसिस्टेंस मैं आपको दूंगा उन सपोर्ट रेसिस्टेंस के ऊपर आप ज़रूर ट्रेड लीजिएगा। चलिए हम लोग स्टॉक पे चलते हैं और कल कौन से कौन से स्टॉक पे मूवमेंट हो सकता है, कौन से स्टॉक पे डाउन मूवमेंट हो सकता है, अप मूवमेंट हो सकता है, वो सारी जानकारी मैं आपको अभी इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। ओके, हम शुरू करेंगे BPCL से, भारत पेट्रोलियम से स्टार्ट करेंगे और कल देखेंगे कल का लेवल क्या है और आज मार्केट पे क्या हुआ। और माफ़ी चाहूँगा, कल आज के लिए मैंने कुछ ऐसे लेवल्स नहीं दिए थे, पर इससे पहले भी जो लेवल दिए थे वो लेवल अचीव हो चुका है। आपने देखा होगा, अगर प्रीवियस आप, अगर फ्राइडे के लिए जो भी लेवल मैंने दिया था वो लेवल अगर कोई भी देखे होंगे उनको पता चला होगा कि मार्केट पे कैसे काम होता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, BPCL का लेवल्स एनालिसिस करते हैं, कहाँ पे बाय करेंगे और कहाँ पे सेल करेंगे। उससे पहले आज का थोड़ा पंद्रह मिनट के चार्ट पे हम हम लोग चलते हैं और मार्केट पे क्या हुआ था आपको थोड़ा दिखा देते हैं। देखिए मार्केट ने जैसे कि आपको देखने को मिला होगा, मार्केट ने यहाँ से ओपन किया, यहाँ से ओपन हुआ है मार्केट। देखिए यहाँ से ओपन होने के बाद एक टॉप क्रिएट किया मार्केट ने। टॉप बनाने के बाद वहाँ से धीरे धीरे हल्का हल्का नीचे आके एक ही जगह पे ट्रेड होके मार्केट ने मोमेंटम किया। अगर हम देखें कल के लिए क्या हो सकता है और मार्केट पे कल हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं मार्केट पे अपसाइड मोमेंट या डाउन साइड मोमेंट। अगर मेरा व्यू की बात कहे कहा जाए तो मैं कहूँगा कि कल मार्केट ऊपर जा सकता है BPCL पे, ये मेरा व्यू है। और कहाँ तक जा सकता है और नीचे कहाँ तक आ सकता है, बहुत सारी जानकारी मैं आपको इस लेवल के माध्यम से बताऊंगा और डायरेक्टली मैं आपको चार्ट पे एनालिसिस करके बताऊंगा।
ये है आपका डेली चार्ट के हिसाब से मैं आपको आ, कल का सपोर्ट पहले बता देता हूँ BPCL का। कल का सपोर्ट रहेगा 378। जी हाँ, BPCL का कल का सपोर्ट रहेगा 378 और 378 अगर ब्रेक करता है 371 सॉरी 371 को अगर ब्रेक करता है तो 362, जो मुझे उम्मीद नहीं है, अगर नीचे आता भी है 378 जैसे ही कटेगा, जैसे ही ब्रेक करेगा सेल कर सकते हो, 371 तक का टारगेट आ सकता है, यानी कि डे लो जो है उसके नीचे थोड़ा ये आ सकता है 371 तक। और ख़ास करके मैं सॉरी 372, 372 अगर 372 को भी ब्रेक करता है तो 362 ये ऑप्शनल टारगेट आप रख लीजिए, जो कि मार्केट पे अचीव नहीं होगा, फिर भी 372 के नीचे जाएगा भी तो इतना तो जा सकता है, जो मुझे उम्मीद नहीं है 378 के नीचे 372 पे सपोर्ट लेना चाहिए। और रेसिस्टेंस क्या होना चाहिए, 385 के ऊपर जैसे ही चलेगा, पहला टारगेट 394 और दूसरा टारगेट करीबन 404 तक ये जा सकता है। अगर 404 के ऊपर भी ये जाता है, 404 के ऊपर भी जाता है, 404, एक मिनट, 404 के ऊपर भी जाता है तो डायरेक्ट ये चार सौ पंद्रह, सॉरी चार सौ सोलह तक भी जा सकता है। ध्यान से रखिए, 404 के ऊपर जैसे ही चलेगा 416 का नेक्स्ट टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। सपोर्ट रेसिस्टेंस मैंने आपको BPCL का बता दिया, दोबारा रिमाइंड कर देता हूँ, 378 सपोर्ट है और 385 का रेसिस्टेंस है। अगर ये कहीं ना कहीं थ्री एटी से थ्री एटी फाइव के आसपास ओपन होके अगर ये सस्टेन करता है नीचे तो सेल कर सकते हो, थ्री सेवन, थ्री सेवेंटी एट का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए हम लोग दूसरे स्टॉक पे चलते हैं। अगर अभी तक चैनल को लाइक नहीं किए तो तुरंत लाइक कर लीजिए, और अगर पहली बार कोई मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ, आप सभी को एक अच्छा इन्फॉर्मेशन मिल सके। मार्केट पे अगर आप देखो दूसरों लोगों के साथ मेरा वीडियो को कंपेयर कीजिएगा, एक अच्छा एनालिसिस, एक अच्छे स्टॉक आपको चूज़ करके देता हूँ जहाँ पे आप एक अच्छा पैसा कमा सको मार्केट पे। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आपका रहेगा Indusindbank. जी हाँ, Indusindbank पे भी मैंने कंटिन्यूसली कहा था ये ऊपर के लिए अभी बढ़ रहा है स्टॉक, और अगर आप इसका चार्ट अगर देखो तो ये बहुत ए-, एक अच्छे पैटर्न अभी बनाया है मार्केट ने। अगर मैं इसका वीकली चार्ट पे चल जाता हूँ, वीकली चार्ट पे मुझे मार्केट जो नज़रिया मुझे मार्केट पे देखने को मिल रहा है, इसने, अ, 15 मार्च का जो टॉप था उस टॉप को इसने आज ब्रेक कर दिया है और जाके इसने जो है 8 मार्च का जो कैंडल है उसी के बीच में इसने एक तो हाई बनाया है मार्केट ने। तो ये जो लेवल्स हैं, मैं आपको जो लेवल्स आपको दे रहा हूँ, मैंने आपको बताया था और इससे पहले मैंने शायद आपको Indusindbank का जो सपोर्ट टारगेट मैंने बताया था करीबन 834 से लेकर 850 तक का टारगेट शायद मैंने दिया था आपको। एक मिनट, जी हाँ, Indusindbank का मैंने कहा था अगर सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी एट के ऊपर जाता है 770 और 770 के ऊपर जाता है तो 834। तो आपने देखा होगा 783 का लो है, 73 का लो है, 83 के आसपास लो है और वहाँ से मार्केट ने बहुत ऊपर चला गया। तो ये होते हैं मेरे लेवल्स। आप अगर मेरे लेवल्स के ऊपर काम करते हो तो मार्केट पे एक अच्छा प्रॉफिट आपको कमाने का मौका मिलता है। चलिए कल के लिए हम देखेंगे कल Indusindbank पे क्या हो सकता है और कहाँ तक मार्केट जा सकता है ऊपर और कहाँ से नीचे आ सकता है, बहुत सारा चीज़ हम लोग यहाँ पे एनालिसिस करेंगे। ओके, Indusindbank का कल का सपोर्ट रहेगा 826, 826 सपोर्ट है। अगर 826 ब्रेक करेगा तो डायरेक्टली आपको 800 का लेवल दोबारा देखने को मिल सकता है। तो ध्यान से अगर 826 के नीचे जाता है तो सेल कर सकते हो और 800 के आसपास अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। और 800 को भी ब्रेक करता है तो 783 वो मे बी इन फ्यूचर ये टारगेट दोबारा देखने को आपको मिल सकता है। फिलहाल के लिए 826 से लेकर 800 का टारगेट आप पकड़ के चलिए। फिलहाल मार्केट पे एक प्रॉफिट बुकिंग का सिग्नल देखने को मिला है। हो सकता है कहीं ना कहीं ये अपना जो टॉप के आसपास दोबारा ये जाके वहाँ से और एक बार सेलिंग प्रेशर लेके नीचे आना चाहिए, क्योंकि मार्केट पे अभी जो सेलिंग प्रेशर आज देखने को मिला है कंप्लीटली एक प्रेशर नहीं देखने को मिला है, एक छोटा सा सेलिंग प्रेशर है। मैं भी ये इसी प्रेशर से मार्केट को नीचे नहीं आना चाहिए, मार्केट पे उतना प्रेशर नहीं है तो मार्केट को दोबारा ऊपर जाना चाहिए एक बड़ा सेलिंग क्वांटिटी लेने के लिए, क्योंकि मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो बहुत बड़े इन्वेस्टर जो है जो सेलिंग करने के लिए पोजिशनली सेल करने के लिए जो बैठेंगे वो लोग आके वहाँ पे अपना सेलिंग पोजीशन क्रिएट करेंगे। जो भी बाइंग साइड पे बैठे हैं वो लोग अपना प्रॉफिट बुकिंग करके वहाँ से मार्केट को सेल पे लाएंगे, तब जाके मार्केट को नीचे आना चाहिए। और फिलहाल कहाँ तक भी जा सकता है मैं आपको बता देता हूँ। सपोर्ट आपको बता दिया 826 और टारगेट बता दिया 800 का। फिलहाल रेसिस्टेंस जो है मेरा रेसिस्टेंस रहेगा 845। जी हाँ, 845 के ऊपर अगर Indusindbank चलता है 870 आज का जो डे हाई है उस डे हाई को दोबारा हिट करने के लिए ये कोशिश ज़रूर करेगा।
और अगर डे हाई को हीट करेगा तो 870 को ऊपर अगर चलता है तो हो सकता है आपको डायरेक्ट यहाँ पे करीबन नाइन ट्वेंटी नाइन, नौ सौ उनतीस का एक टारगेट मेरे सामने देखने को मिल रहा है, जो कि ग्यारह मार्च 2020 का एक टॉप है और हो सकता है ये अगर उसी टॉप को दोबारा ब्रेक करने के लिए जा सकता है और उससे नीचे का मुझे और कुछ उम्मीद नहीं है। 845 उसी दिन का जो डे लो है उस लो को ये ब्रेक जैसे ही करेगा तो ये, ये 870, 870 के ऊपर जाएगा तो 929। ये दो टारगेट आप रखिए दिमाग पे। अगर ये लेवल आपको मिलते हैं कल तो आप यहाँ से बाय कर सकते हो, अगर उसी लेवल पे नीचे मिलता है तो सेल कर सकते हो। आपका IndusIndbank का जो भी आप ट्रेड लेते हो ध्यान से आपको ट्रेड लेना चाहिए, बहुत हाई मोमेंटम करता है ये स्टॉक। और ख़ास करके अपना स्टॉप लॉस जो है ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा छोटा भी नहीं रखना है, जो भी आपको आपके कैलकुलेशन के हिसाब से जितना रखना है उसी हिसाब से आपका रिस्क रिवॉर्ड जितना है उसी हिसाब से अपना स्टॉप लॉस ज़रूर रखिएगा। और इन स्टॉक पे काम करने के लिए अगर आप चाहते हो तो इन स्टॉक पे काम कर सकते हो, बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है स्टॉक पे। और मैं इसीलिए आपको एनालिसिस करके दिया हूँ, जो भी आपको इन्वेस्टमेंट करना है, जो भी बाय सेल करना है स्टॉक पे अगर करना है, सही तरीके से मैं आपको एनालिसिस करके लेवल्स बता दिया हूँ। लेवल के ऊपर जैसे मार्केट आता है तो अपना आप ट्रेड ले सकते हो। अगर प्लीज़ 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 अगर कोई चैनल को लाइक नहीं किया तो तुरंत लाइक कर लीजिएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरा प्रीवियस वीडियो जो भी है आप उसको वॉच कर सकते हो। चलिए और एक स्टॉक पे चलते हैं। ओके, कल के लिए और स्टॉक, और एक तो स्टॉक रहेगा आपका श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस। और श्रीराम ट्रांसपोर्ट पे इससे पहले मैंने बहुत बार ट्रेड दिया है और हर कोई उस ट्रेड पे पैसा कमाया है। और मैं कल के लिए ये स्टॉक दोबारा क्यों चूज़ कर रहा हूँ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि इस स्टॉक पे फ़िलहाल के लिए जो है एक मार्केट अभी ऐसे जगह खड़ा है, अगर हो सकता है अप अपसाइड अगर ये लेवल ब्रेक करे तो हो सकता है एक अच्छा मूवमेंट आपको आगे चल के मिल सकता है। अगर इसी जगह से मार्केट अगर नीचे आता है तो करीबन हम एक्सपेक्ट जो कर रहे हैं मार्केट को आने के लिए, दोबारा ये 800 का लेवल दोबारा हीट कर सकता है। तो ध्यान से जो भी है मार्केट एक ही जगह भी अभी एक ही जगह पर ट्रेड हो रहा है करीबन। इससे पहले का जो टॉप था 862 था और इसके बाद का टॉप 858 और आज का 871, तो करीबन उसी पाँच दस पॉइंट के ऊपर नीचे के हिसाब से ही मार्केट ट्रेड हो रहा है। तो ये टॉप जो है 873 एक बहुत ही अहम लेवल है। अगर ये लेवल कट जाता है तो हो सकता है आपको 900 के आसपास मार्केट को देखने को मिल सकता है। तो चलिए हम डायरेक्ट लेवल पे चलते हैं और कहाँ पे इसका सपोर्ट है, रेसिस्टेंस है, वो सारा जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। श्रीराम ट्रांसपोर्ट का सपोर्ट कल के लिए रहेगा 852 सॉरी 852 का सपोर्ट रहेगा। अगर 852 को ब्रेक कर देता है तो 831 का पहला टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। 831 के नीचे अगर आता है तो 803, 803, जी हाँ, 803 का दूसरा टारगेट देखने को मिल सकता है। जब तक आपका ये लो 852 ब्रेक नहीं करेगा तब तक आपको 800 तक आने की लेवल आपको अचीव नहीं होंगे। 852 एक ऐसा लेवल आपको मैं दे रहा हूँ क्योंकि ये लेवल अगर ब्रेक करेगा तो थोड़ा मार्केट नीचे आ सकता है। 800 तक दोबारा ये एक बार कोशिश कर सकता है नीचे आने की। चलिए रेसिस्टेंस क्या रहेगा? रेसिस्टेंस रहेगा 873। जी हाँ, 873 का रेसिस्टेंस मैं आपको इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि मार्केट करीबन उसी जगह, एक ही जगह पे मार्केट बहुत दिनों से ट्रेड हो रहा है, अब सभी को पता है। और एट, एक मिनट, 873 का, सॉरी, आज का जो डे टॉप है उस डे टॉप के हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ कि 873 के ऊपर मार्केट जैसे ही जाएगा 873 के ऊपर तो करीबन 894 का एक पहला टारगेट आपको देखने को मिल सकता है मार्केट पे। 873 के ऊपर जाता है तो 894 और 894 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो 958 का दूसरा टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। और ये 958 का एक लेवल जो है बहुत दिनों से वेट कर रहा है मार्केट पे, ये आ, मैं भी जाके ये ओके nine eight, nine fifty eight ये टारगेट में भी मार्केट अभी बहुत दिन से वेट कर रहा है इस लेवल को हिट करने के लिए। हो सकता है श्रीराम ट्रांसपोर्ट इस लेवल को दोबारा हिट कर सकता है। तो ध्यान से आपको जो भी सपोर्ट दिया हूँ 852 और रेसिस्टेंस दिया हूँ 873, इन दो सपोर्ट रेसिस्टेंस को ध्यान से आपको लेना है और इसे याद रखना ज़रूर, आपको लिखने, लिख के लेना है, मार्केट पे ट्रेड करना है इन लेवल के ऊपर। जो भी सपोर्ट रेसिस्टेंस दिया हूँ उसी बेस पे आप मार्केट पे ज़रूर ट्रेड कीजिएगा और एक अच्छा प्रॉफिट आप मार्केट पे ज़रूर कमाइएगा। यही मेरा आप सभी के लिए निवेदन रहेगा। चलिए और एक फाइनल स्टॉक पे चलते हैं। कल इन स्टॉक पे क्या मूवमेंट हो सकता है हम देखेंगे, वो कौन सा स्टॉक है, आखिरी स्टॉक रहेगा और हो सकता है इस स्टॉक पे भी एक, एक अच्छा ट्रेड, एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिले। ओके, और एक फाइनल स्टॉक कल के लिए रहेगा टाटा स्टील। टाटा स्टील पे जो भी टाटा स्टील को पसंद करते हैं, ट्रेड लेते हैं, और ऐसा कोई दिन नहीं है जो टाटा स्टील पे किसी ने प्रॉफिट नहीं कमाया होगा।
जिस दिन आप टाटा स्टील पे ट्रेड लेने की सोचो, अगर आपके पास अच्छे लेवल हैं, अगर आप सही तरीके से Analysis करते हो, अगर आपको सही Analysis करके लेवल आपको मिला है, तो टाटा स्टील पे कभी आप नुकसान नहीं उठाओगे, एक अच्छा प्रॉफिट मार्केट से ज़रूर उठाओगे। तो चलिए हम देखते हैं कि टाटा स्टील पे कल क्या हो सकता है। और मार्केट जो फिलहाल है एक प्रॉफिट बुकिंग का कैंडल दिखने को मिल रहा है। अगर ये लेवल पे मार्केट सस्टेन करता है तब जाके हमें यहाँ से बाई करना चाहिए। अगर ये जो लेवल आपको देने वाला हूँ अगर वो लेवल ब्रेक करेगा तो तुरंत आपको यहाँ पे सेल करना है, एक अच्छा टारगेट नीचे तक मिलेगा। चलिए टाटा स्टील का सपोर्ट मैं कल के लिए पहले देना चाहता हूँ फोर थर्टी से थर्टी फाइव का, four four three four three five, four three five अगर सपोर्ट ये ब्रेक करता है कल टाटा स्टील, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट <clears throat> एक पहला टारगेट आपको देखने को मिल सकता है फोर टू सेवन। ध्यान से अगर आपको ये फोर थर्टी फाइव अगर ब्रेक करता है तब जाके आपको सेल करना है, उससे पहले कोई भी सेल नहीं करना है। इसको लेवल ब्रेक करने के बाद पहला टारगेट फोर ट्वेंटी सेवन और फोर ट्वेंटी सेवन के नीचे अगर आता है तो फोर ट्वेंटी टू, तो ये दो टारगेट आपके नीचे के लिए फ़िलहाल के लिए देना चाहता हूँ। अगर ये four thirty three, four thirty five अगर ब्रेक करता है तो मार्केट नीचे आ सकता है। ये आ गया, हो गया आपका सपोर्ट है। और रेसिस्टेंस की बात अगर कहूँ तो रेसिस्टेंस की बात है 444, यानी कि जहाँ पर ये क्लोजिंग दिया है उसके करीबन दो रुपये के ऊपर का मैं आपको सपोर्ट रेसिस्टेंस देना चाहता हूँ। अगर 444 के ऊपर जाता है तो ये करीबन 454 का पहला टारगेट आपको देखने को मिल सकता है टाटा स्टील पे। टाटा स्टील पे करीबन पहला टारगेट आपको ये देखने को मिल सकता है। <clears throat> और उसके साथ साथ आपको 54 के ऊपर अगर जाता है, क्योंकि एक बहुत अच्छे लेवल पे मार्केट खड़ा है, तो यहाँ पे करीबन आपको 463 का और एक टारगेट आपको देखने को मिल सकता है मार्केट यहाँ पे टाटा स्टील पे आपको। 444 के ऊपर जाता है तो 454, 454 के ऊपर जाता है तो 464। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। और ख़ास करके अगर टाटा स्टील के ऊपर आप ट्रेड लेना चाहते हो तो ये लेवल्स को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मार्केट पे काम करने के लिए लेवल आपको बहुत हेल्प करेंगे। और ख़ास करके अगर आप एक अच्छा ट्रेड लेना चाहते हो तो आप मुझे, अगर आपको कोई मन मनपसंद अगर कोई भी स्टॉक है उस स्टॉक के बारे में <clears throat> Analysis अगर आप करना चाहते हो, उसका लेवल जानना चाहते हो, कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो। उन उसके ऊपर ज़रूर एक वीडियो बना के आपको आप सभी के लिए ज़रूर पोस्ट करूंगा। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थोड़ा वक्त है, अगर चाहते हो कि दूसरों को भी ये बेनिफिट मिले तो वीडियो को ज़रूर दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। और इस और जैसे ही आप सभी के लिए वीडियो बनाता हूं तो प्लीज़ मेरे लिए चैनल को ग्रोथ करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करते रहिएगा, साथ ही साथ दूसरों के साथ वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।